लंबे वक्त बाद इंतजार हुआ खत्म, लॉन्च हुआ हमारा प्यारा बजाज चेतक। जी हाँ दोस्तों, बजाज ने अपने सबसे सस्ते Scooter चेतक को आज इलेक्ट्रिक अवतार के साथ लॉन्च कर दिया है। ये Scooter करीब 14 सालों के बाद भारतीय सड़कों पर फिर से रफ्तार भरने को तैयार है। अगर आप भी इस शानदार क्लासिक लुक्स वाले बजाज चेतक के बारे में हर बात जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आज हम आपको बजाज चेतक की कीमत से लेकर फीचर्स तक की हर बात बताने वाले हैं। तो वीडियो को जरूर देखें और अगर आप ऐसे ही शानदार वीडियो देखना पसंद करते हैं तो जल्दी से नीचे दिए लाल बटन यानी सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए। साथ ही पास में दी गई घंटी को भी ट्रिंग कर दें, जिससे आपको ऐसे ही बढ़िया वीडियो हर रोज मिलते रहें। अगर बात करें लुक्स की तो रेट्रो स्टाइलिंग वाले इस Scooter को बनाने में सॉलिड स्टील फ्रेम और हार्ड शीट मेटल बॉडी का इस्तेमाल किया गया है। इसके हेडलैम्प को गोलाकार रखा गया है तथा प्रीमियम फील देने के लिए मिरर एंड फ्रंट फेंडर में क्रोम का प्रयोग किया गया है। फीचर्स की बात करें तो Bajaj Chetak इलेक्ट्रिक Scooter में digital instrument console, smartphone connectivity तथा इंटरनेट ऑफ थिंग्स की सुविधा दी गई है। इस तकनीक के माध्यम से remote start, geo fencing, scooter खोजने का फीचर तथा लोकेशन ट्रैकिंग की सुविधा का लाभ उठाया जा सकता है। वही टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात करें तो नई चेतक में सस्पेंशन के लिए सामने हिस्से में टेलीस्कोपिक फॉर्क और पिछले हिस्से में सिंगल शॉक अब्जॉर्बर लगाए गए हैं। वहीं इस Scooter में ट्यूबलेस टायर का प्रयोग किया गया है तथा इस पर 12 इंच का पहिए लगाए गए हैं। Bajaj Chetak इलेक्ट्रिक Scooter में कंपनी ने IP67 rated lithium ion battery का प्रयोग किया है। इसके अलावा इसमें स्विंग आर्म माउंटेड मोटर का भी इस्तेमाल किया गया है। इस Scooter में कंपनी ने दो अलग अलग मोड दिए हैं, जिसमें इको और स्पोर्ट मोड शामिल है। ये Scooter फुल चार्ज होने पर इको मोड में 95 किलोमीटर तक का रेंज प्रदान करेगा, जबकि स्पोर्ट मोड में ड्राइव करने पर ये Scooter 85 किलोमीटर तक चल जाएगा। कीमत की बात करें तो कंपनी ने इस Scooter को दो अलग अलग वेरिएंट में लॉन्च किया है। इसके ड्रम वेरिएंट की कीमत एक लाख रुपए और डिस्क ब्रेक वेरिएंट की कीमत एक लाख पंद्रह हजार रुपए तय की गई है। अगर आप बुकिंग करवाना चाहते हैं तो आप आज ही दो हजार रुपए देकर कंपनी की वेबसाइट से बुक कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा बजाज का ये नया इलेक्ट्रिक Scooter? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल पर नए मेहमान हैं तो हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब जरूर कर ले।